Hello friends, welcome back to my YouTube channel Unstoppable Education. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप मूवीज़ के सबटाइटल का यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हो। सो फ्रेंड, एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है इंग्लिश सीखने का। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना। सो फ्रेंड, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड, यहाँ पर ये बोल रही है कि ऐसा नहीं है कि मैंने इस बारे में सोचा नहीं। इस इंग्लिश में बोलेंगे it's not like I haven't thought about it. It's not like I haven't thought about it. ऐसा नहीं है कि मैंने इस बारे में सोचा नहीं। It's not like I haven't thought about it. मैंने बहुत सोचने के बाद ही ये फैसला लिया है। I have took this decision after thinking a lot. I have took this decision after thinking a lot, यानी मैंने बहुत सोचने के बाद ही ये फैसला लिया है। I have took this decision after thinking a lot. ये मेरा तुमसे वादा है, किसी को कभी पता नहीं चलेगा। इस इंग्लिश में बोलेंगे this is my promise to you, no one will ever find out. This is my promise to you, no one will ever find out. ये मेरा तुमसे वादा है, किसी को कभी पता नहीं चलेगा। सो फ्रेंड, जब भी हम किसी से कहते हैं ना कि ये मेरा तुमसे वादा है, तो उसके लिए हम बोलेंगे this is my promise to you. जैसे कि यहाँ पर ये बोल रही है this is my promise to you, no one will ever find out. ये मेरा तुमसे वादा है, किसी को कभी पता नहीं चलेगा। जो भी कुछ तुम मुझे बताओगी हमारे बीच रहेगा। इस इंग्लिश में बोलेंगे whatever you tell me will remain between us. Whatever you tell me will remain between us, यानी जो भी कुछ तुम मुझे बताओगी हमारे बीच रहेगा। Whatever you tell me will remain between us. वो सब तो ठीक है, लेकिन ये सब इतनी जल्दी होगा कैसे? सो फ्रेंड, उसकी बात सुनकर ये कह रही है that's all good but how will all this happen so soon. That's all good but how will all this happen so soon. So friend, जब भी हम कहते हैं कि वो सब तो ठीक है, इसके लिए हम यूज़ करेंगे दैट्स ऑल गुड, यानी कि वो सब तो ठीक है, that's all good but how will all this happen so soon, लेकिन ये सब इतनी जल्दी होगा कैसे? मेरा मतलब तुम वैसा कैसे करोगी? I mean how would you do that. I mean how would you do that. मेरा मतलब तुम वैसा कैसे करोगी? I mean how would you do that. मैं तुम्हें सब कुछ फ़ोन पर नहीं बता सकती। I can't tell you everything on the phone. I can't tell you everything on the phone. मैं तुम्हें सब कुछ फ़ोन पर नहीं बता सकती। I can't tell you everything on the phone. आज रात मुझसे मिलो और मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी। Meet me tonight and I tell you everything. Meet me tonight and I tell you everything, यानी आज रात मुझसे मिलो, मैं तुम्हें सब बता दूंगी। Meet me tonight and I tell you everything. So friend, इसकी बात सुनकर इससे कह रही है कि I can't tell you everything on the phone, मैं तुम्हें सब कुछ फ़ोन पर नहीं बता सकती। Meet me tonight and I tell you everything, मुझसे आज रात मिलो, मैं तुम्हें सब बता दूंगी। लेकिन मैं तुमसे वादा करता हूँ ऐसा फिर से कभी नहीं होगा। इसे इंग्लिश में बोलेंगे but I promise you it will never happen again. But I promise you it will never happen again. लेकिन मैं तुमसे वादा करता हूँ ऐसा फिर से कभी नहीं होगा। But I promise you it will never happen again.
नहीं, ये पहली बार नहीं है, हम उससे पहले भी एक बार मिल चुके हैं। सो फ्रेंड यहाँ पर किससे मिलने की बात चल रही है तो ये कह रहा है कि नहीं, ये पहली बार नहीं है, हम उससे पहले भी एक बार मिल चुके हैं। इंग्लिश में बोलेंगे no it's not the first time, no it's not the first time, नहीं ये पहली बार नहीं है। I we have met her once before, हम उससे पहले भी एक बार मिल चुके हैं। We have met her once before, no it's not the first time, we have met her once before, नहीं ये पहली बार नहीं है, हम उससे पहले भी एक बार मिल चुके हैं। क्या तुम उसके घर कभी नहीं गए? सो फ्रेंड काफ़ी यूजफुल सेंटेंस है, पूछ रही है कि क्या तुम उसके घर कभी नहीं गए। इस इंग्लिश में बोलेंगे have you never been to his house, have you never been to his house, क्या तुम उसके घर कभी नहीं गए। Have you never been to his house, have you never been to his house, क्या तुम उसके घर कभी नहीं गए। नहीं, मैं उसके घर सिर्फ एक बार गया हूँ। No I have only been once to his house, no I have only been once to his house, नहीं मैं उसके घर सिर्फ एक बार गया हूँ। No I have only been once to his house. यहाँ पर फ्रेंड ये कह रहा है कि I understand your concern, मैं तुम्हारी चिंता समझता हूँ। I understand your concern, मैं तुम्हारी चिंता समझता हूँ, but but I promise you have nothing to fear. कह रहा है कि लेकिन मैं वादा करता हूँ तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। I understand your concern, मैं तुम्हारी चिंता समझता हूँ, बट I promise, लेकिन मैं वादा करता हूँ, you have nothing to fear, तुम्हें डरने की कोई कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब सब कुछ कंट्रोल में है। Because everything is under control now, because everything is under control now, क्योंकि अब सब कुछ कंट्रोल में है। तो जब भी हमें बोलना है कि अब सब कुछ कंट्रोल में, हम बोलेंगे because everything is under control now. तो बताओ मुझे क्या करना चाहिए था। तो कोई इसकी इसके काम को लेकर इसे डांट रहा है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, तो लड़की उससे पूछ रही है तो बताओ मुझे क्या करना चाहिए था। So tell me what I should have done, so tell me what I should have done, तो बताओ मुझे क्या करना चाहिए था। So tell me what I should have done, यानी बताओ मुझे क्या करना चाहिए था। So tell me what I should have done. मुझसे जैसा कहा गया मैंने किया, अभी तक मैंने किसी को नहीं बताया। सो फ्रेंड यहाँ पर दो सेंटेंस है, ध्यान से देखना है। कह रही है मुझसे जैसे कहा गया मैंने किया, इसे इंग्लिश में बोलेंगे I did as I was told, I did as I was told, यानी मुझसे जैसा कहा गया मैंने किया। I did as I was told. So far अभी तक, सो फार अभी तक, I haven't told anyone, मैंने किसी को नहीं बताया। So far I haven't told anyone. तो कह रही है कि I did as I was told, मुझसे जैसा कहा गया मैंने किया। So far I haven't told anyone, अभी तक मैंने किसी को नहीं बताया। सो फ्रेंड यहाँ पर ये बोल रही है कि चलो चलकर पार्टी करते हैं। इस इंग्लिश में बोलेंगे let's go and have a party, let's go and have a party, चलो चलकर पार्टी करते हैं। Let's go and have a party. मैं उससे एक बार भी नहीं मिली। सो फ्रेंड यहाँ पर किससे मिलने की बात चल रही है और ये कह रही है कि मैं उससे एक बार भी नहीं मिली। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I haven't met him even once, I haven't met him even once, यानी मैं उससे एक बार भी नहीं मिली। I haven't met him even once. हाँ लेकिन मैंने उसके बारे में सुना बहुत है। सो फ्रेंड जब भी हम कहते हैं हाँ लेकिन, उसके लिए हम बोलेंगे yeah but, yeah but I have heard a lot about him. कह रही है हाँ लेकिन मैंने उसके बारे में सुना बहुत है। Yeah but I have heard a lot about him. कह रही है कि मैं उससे एक बार भी नहीं मिली। I haven't met him even once. हाँ लेकिन मैंने उसके बारे में सुना बहुत है। Yeah but I have heard a lot about him.
हमें यहाँ से तुरंत निकलना होगा। इसे इंग्लिश में बोलेंगे we have to leave here at once, we have to leave here at once, यानी हमें यहाँ से, इसके लिए लीव हेयर बोलेंगे, we have to leave here at once, हमें यहाँ से तुरंत निकलना होगा। बताओ मुझे किससे बात करनी है, tell me who I have to talk to, tell me who I have to talk to, बताओ मुझे किससे बात करनी है, tell me who I have to talk to. मैं उससे खुद बात करूंगा, I will talk to him myself, I will talk to him myself, यानी मैं उससे खुद बात करूंगा, I will talk to him myself, मैं उससे खुद बात करूंगा। Just tell me his name, बस मुझे उसका नाम बता दो। Just tell me his name, यानी बस मुझे उसका नाम बता दो। Just tell me his name. तुम अपने लिए एक नया लैपटॉप कब खरीदोगे? When will you buy yourself a new laptop, when will you buy yourself a new laptop, तुम अपने लिए एक नया लैपटॉप कब खरीदोगे? When will you buy yourself a new laptop. मैं वादा करती हूँ मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I promise I will make everything all right, I promise I will make everything all right. So friend, जब भी हम बोलते हैं ना कि मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा या ठीक कर दूंगी, इसके लिए हम बोलेंगे I will make everything all right. जैसे ये बोल रही है I promise I will make everything all right, मैं वादा करती हूँ मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी। मेरे काम में टांग मत अड़ाओ। सो फ्रेंड, काम में टांग अड़ाने के लिए हम बोलते हैं stick nose, stick your nose. तो कह रही है don't stick your nose into my business, don't stick your nose into my business, यानी मेरे काम में टांग मत अड़ाओ, don't stick your nose into my business. So friend, आज की वीडियो में इतना ही। ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है इस तरह की वीडियो बनाने की। सो फ्रेंड, अगर आप भी डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करना चाहते हो, रेगुलर प्रैक्टिस करना चाहते हो, क्योंकि इंग्लिश बोलने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है प्रैक्टिस, आपको ये करते रहना होगी। सो फ्रेंड, अगर आपके पास भी कोई ऐसा नहीं है जिससे आप इंग्लिश में बातचीत कर सको, अगर आपके पास है तो आपको इन वीडियो को देखने की कोई ज़रूरत नहीं, आप प्रैक्टिस कर सकते हो। लेकिन अगर आप एकले हो और इंग्लिश सीखना चाहते हो तो आप इन वीडियो को देख सकते हो, इन सेंटेंस को समझ सकते हो, क्योंकि यही वह सेंटेंस हैं जो हम अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। सो फ्रेंड, इसी तरीके से रेगुलर प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम इस चैनल पर रेगुलर इस तरह की वीडियो डालते हैं। हाँ फ्रेंड, हम रेगुलर इस वीडियो पर इसी तरह की वीडियो अपलोड करते हैं डेली। सो फ्रेंड, देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना। And thank you so much for watching this video friends.